दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप ixigo app के माध्यम से ट्रेन टिकट की बुकिंग कर सकते हो, यानी कि ट्रेन में रिजर्वेशन ले सकते हो, सीट बुक कर सकते हो। तो यहाँ मैं आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, कैसे आपको ट्रेन को सर्च करना है ixigo app में, कैसे आपको पैसेंजर डिटेल फिल करना है और कैसे आपको लास्ट में ट्रेन टिकट का फेयर पे करना है, यानी कि किराया, वो भी ऑनलाइन। आप UPI, net banking, credit card, debit card किसी भी तरीके से फेयर पे कर सकते हो। तो चलिए पूरा प्रोसेस देखते हैं। इसके लिए क्या करना है, आपको ixigo app प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है। आप प्ले स्टोर ऐप ओपन करोगे, सर्च में जाओगे, इक्सिगो ट्रेन्स सर्च करोगे तो ये एप्लीकेशन आपको दिखाई देगा। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। ये एप्लीकेशन मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। ixigo ट्रेन्स ऐप इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन कर लेना है। ixigo app ओपन करके यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन आप मोबाइल नंबर एंटर करके कर सकते हो, बाकी ईमेल आईडी के माध्यम से भी कर सकते हो, बाकी आप फेसबुक, ट्रू कॉलर और गूगल के माध्यम से भी लॉगिन कर सकते हो, यानी कि गूगल का ईमेल आईडी, जीमेल आईडी के माध्यम से भी लॉगिन कर सकते हो। यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर एंटर करके कंटिन्यू कर लेता हूँ। ixigo app आपसे एसएमएस सेंड करने का, व्यू करने का परमिशन मांगता है, आप चाहो तो अलाउ कर सकते हो। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एसएमएस में ओटीपी आता है और ओटीपी ऑटोमेटिकली फिल होकर के वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद चूंकि ट्रेन टिकट बुक करना है तो यहाँ पे ट्रेन सेलेक्ट करके रखना है, बाकी यहाँ से आप फ्लाइट, बस और होटल्स भी बुक कर सकते हो। तो ट्रेन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप वो स्टेशन सेलेक्ट कर लोगे जहाँ से आप बोर्डिंग करने वाले हो। उसके बाद यहाँ पे वो स्टेशन सेलेक्ट कर लेना है जहाँ तक आप जाना चाहते हो, डेस्टिनेशन स्टेशन। उसके बाद यहाँ से डेट ऑफ जर्नी चूज कर लेना है, किस दिन आप जर्नी करना चाहते हो। आप जर्नी स्टार्ट करने के 60 दिन पहले तक भी बुकिंग कर सकते हो। पहले ये 120 दिन था, अब आप केवल 60 दिन पहले तक टिकट बुक कर सकते हो। जर्नी डेट चूज करने के बाद यहाँ से अगर आप फुल रिफंड चाहते हो, अगर आपको कैंसिल करना पड़ जाता है टिकट और आप फुल रिफंड चाहते हो तो इसको सेलेक्ट कर लोगे। इसके लिए आपको थोड़ा एक्स्ट्रा अभी पे करना होगा बुकिंग के दौरान ही। उसके बाद यहाँ पे सर्च ट्रेन पे क्लिक करना है। अब आपके बोर्डिंग और डेस्टिनेशन स्टेशन के बीच में जितने भी ट्रेन हैं यहाँ पे उन सब का लिस्ट मिल जाएगा। आपको हर ट्रेन का नंबर दिख जाएगा, उसका नाम दिख जाएगा, कितने बजे बोर्डिंग स्टेशन से ट्रेन चलना चालू करेगी वो दिख जाएगा, कितने घंटे की जर्नी होने वाली है वो दिख जाएगा और कितने बजे आप डेस्टिनेशन स्टेशन पे पहुंच जाओगे वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा और कौन कौन सा क्लास अवेलेबल है उस स्पेसिफिक ट्रेन में टिकट बुक करने के लिए वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो हर ट्रेन के लिए आपको ये इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। यहाँ पे इस वंदे भारत ट्रेन में मैं बुकिंग करना चाहता हूँ, जिस भी क्लास में मुझे बुक करना हुआ अगर उसमें सीट अवेलेबल है तो यहाँ पे अवेलेबल लिखा हुआ मिलेगा और उस क्लास के लिए कितना फेयर पे करना होगा पर टिकट यहाँ पे मुझे दिख जाएगा। बाकी अगर किसी में आपको वेटिंग मिलता है तो अभी आप बुक करते हो तो वेटिंग में टिकट मिलेगा और फिर बाद में सीट कंफर्म मिलता है या फिर नहीं मिलता है, ये सीट अवेलेबिलिटी पे डिपेंड करेगा। तो इसमें सीट अवेलेबल है, मैं इसमें बुक करना चाहता हूँ वंदे भारत में। सीसी का मतलब है चेयर कार और ईसी का मतलब है एग्जीक्यूटिव चेयर कार। तो अपने हिसाब से ट्रेन सेलेक्ट करके क्लास के ऊपर टैप करना है। अब यहाँ पे आपको कोटा चूज कर लेना है कि आप जनरल में बुक करना चाहते हो, जनरल कोटा में, या फिर तत्काल कोटा में, या फिर सीनियर सिटीजन कोटा में, लेडीज कोटा में। तो यहाँ पे मैं जनरल कोटा में बुक करना चाहता हूँ। डेट के सामने यहाँ पे बुक दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है। अब जो भी पैसेंजर जर्नी करना चाहता है यहाँ पे उसका डिटेल इंटर करना होगा, ऐड करना होगा। पैसेंजर का नाम इंटर कर देना है, एज पर आधार कार्ड उसका एज इंटर कर देना है, उसका जेंडर चूज कर लेना है, मील टाइप चूज कर लेना है। वंदे भारत में आपको फूड भी सर्व किया जाता है रेलवे की तरफ से। अगर आप फूड लेते हो तो उसके लिए एक्स्ट्रा पैसा पे करना होगा। फूड में भी आपको वेज या फिर नॉन वेज मिल जाता है। तो यहाँ पे मैं वेज चूज कर लेता हूँ। और जैसा कि मैंने आपको बताया, फूड अगर आप चूज करते हो तो वंदे भारत के केस में आपको फूड का भी पैसा पे करना होगा टिकट के पैसे के साथ साथ। यहाँ पे आपको बर्थ प्रेफरेंस चूज करने का ऑप्शन मिलता है। उसके बाद नेशनैलिटी यहाँ पे आपको अपने अकॉर्डिंग इंडिया सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे सेव पैसेंजर पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने एक पैसेंजर ऐड कर दिया है। आप और भी पैसेंजर ऐड करना चाहते हो तो यहाँ से ऐड कर सकते हो। ऐड न्यू पैसेंजर पे टैप करके यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर दिख जाता है। इसी मोबाइल नंबर पे एसएमएस के माध्यम से भी आपको टिकट मिल जाता है। बाकी अगर आप फ्री कैंसिलेशन चाहते हो तो आप अभी भी इतना एक्स्ट्रा पे करके इसको ऐड कर सकते हो। मैं इसको ऐड नहीं करना चाहता, क्रॉस कर दूंगा। यहाँ पे आपको अपना एग्जैक्ट ईमेल आईडी टाइप कर देना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है। बाकी चीजें ऑप्शनल है, आपको कुछ भी सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। अगर आप ट्रेवल इंश्योरेंस लेना चाहते हो तो इसको सेलेक्ट कर लोगे। इसके लिए आपको point four five rupees per person extra pay करना होगा। ऑटो अपग्रेडेशन चाहते हो तो इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद प्रोसीड टू पे इस पे टैप करना है। आप अपना आईआरसीटीसी का यूजर नेम इंटर कर दोगे, आईआरसीटीसी आईडी, तो ये आप आईआरसीटीसी अकाउंट बनाते समय क्रिएट करते हो। अगर आईआरसीटीसी आईडी बना हुआ नहीं है तो क्रिएट आईआरसीटीसी आईडी पे क्लिक करके बना भी सकते हो। अगर आईडी बना हुआ है, आप उसको भूल चुके हो तो यहाँ से आप फॉरगॉट करके पता कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आईआरसीटीसी आईडी इंटर करके प्रोसीड कर लेता हूँ। उसके बाद प्रोसीड टू पे पे टैप करना है। अब यहाँ पे आप जिस भी तरीके से पेमेंट करना चाहते हो वो चूज कर सकते हो। आप यूपीआई ऐप के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो, बाकी credit card, debit card, ATM card से पेमेंट कर सकते हो। बाकी नीचे स्क्रॉल करोगे तो और भी अदर पेमेंट मेथड मिल जाएगा। पे लेटर, ईएमआई या फिर ईएमआई के माध्यम से कर सकते हो, नेट बैंकिंग से कर सकते हो। अलग अलग ऑप्शन आपको मिल जाता है। वॉलेट से भी पेमेंट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करना चाहता हूँ, गूगल पे ऐप के माध्यम से, तो इसको सेलेक्ट करके सिक्योरली पे इस पर टैप करना है। अगेन अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करके पे पे टैप करना है। अपना यूपीआई पिन इंटर कर देना है और इस पे सेलेक्ट कर लेना है। इस तरीके से पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है। अब यहाँ पे आप अपने आईआरसीटीसी अकाउंट का पासवर्ड भी इंटर कर दोगे और यहाँ जो कैप्चा दिखाई देता है वो इंटर करके सबमिट कर देना है। इस तरीके से टिकट बुकिंग हो जाता है। यहाँ पे आपको ट्रेन का डिटेल दिख जाएगा। यहाँ आपको अपना पीएनआर नंबर मिल जाएगा। अगर आप वेटिंग टिकट बुक करते हो तो इसी के माध्यम से आप पीएनआर स्टेटस चेक कर सकते हो, यानी कि बुकिंग स्टेटस चेक कर सकते हो। यहाँ जो नंबर दिखाई देता है, यहाँ पे पैसेंजर के नेम के नीचे आपको सीट नंबर पता चल जाएगा, सीट नंबर और कोच नंबर। यहाँ से आप टिकट को डाउनलोड कर सकते हो, व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हो।